जिहां नमस्कार दोस्तों मैं आपका वहीं चीर परीचित दोस्त आज एक और नए टॉपिक पर आप सबसे बात करने के लिए हूँ जिहां दोस्तों आज कल शेहरी जीवन में खास करकर के ग्रामिड छेत्रों में तो कम बट शेहरी छेत्रों में ज्यादा तर लोगों को मधू में यानि कि शुगर की बिमारी की प्रोब्लेम होई दोस्तों सबसे पहले हमें जानने की जरूरत है शुगर होने का मुख्य कारण क्या है आज कल की हमारी ये भाग दोड़ भरी जिन्दगी उचित आराम न मिल पाना बोडी को इसके अलावा हमारा खान पान जिहां दो करना लेट नेट तक काम करना हम सो नहीं पाते हैं ढंग से फिर आते हैं घर फासपूड कुछ खाया सो गया सुबह जगे फिर वहीं फासपूड तो इससे हमारी बोडी का पूरा सिस्टम खराब हो जाता है दोस्तों अगर हम अपना खान पान सहीं नहीं रखते हैं कंट्रो खान पान की आदतों नयमित बैयाम और योग की आदत डालने ताकि हमें ऐसी कोई भी प्रोब्लेम ना आए अगर हमारा खान पान सही है और हमारी दिन चर्या सही है दोस्तों तो हमें कोई भी बिमारी नहीं आ सकती हाँ एक मुख्या बात यह भी है कि आज कल बच्चों को कोई शुगर की प्रोब्लेम होने लगी है बहुत सारे लोग तरस्थ हैं तो वैसे लोगों के लिए अपना आज माया होगा हमारे भी जानने वाले कुछ लोग हैं जो शुगर से ग्रसित थे लेकिन उन्होंने एक नुस्खा अपनाया दोस्तों जिसकी बदवलत उन्होंने न और आराम से साथ माले की बिल्डिंग चड़ना या पैदल चलना या किसी भी काम में उनको प्रॉब्लेम नहीं होती है वो नुस्खा क्या है वह हम आप सबको बताते हैं दोस्तों मेथी धाना सो ग्राम सोब पचास ग्राम कालीजीरा पचीस ग्राम अब इन तीनों को ले ल करने के बाद इसे धूप में सुखा लें जब धूप में अच्छी तरह से सुख जाए तब आपको करना क्या है कि इसे मिक्सी में यह कैसे भी बारिक पीस लेना है दोस्तों ताकि यह चून बन जाए जब यह चून बन जाएगा तो इसको इकठा रख लें अब शाम को खाना खाने वगरे के बाद आप जब सुने जाते हैं उससे पहले हल्का गुनकुना पानी कर लीजिए और उसके साथ एक चमच इसके मिस्रण को यानि की चून को ले लीजिए और सो जाईए फिर सुबह जग कर आप अपने धैनी क्रिया से निपटने के बाद आप ले लीजिए वा साउधाने आपको बरतनी है दोस्तों इसके साथ वो यह है कि आप जब भी चून ले तो उसके 45 मिनट तक आप कुछ भी अन या कुछ भी ना खाएं तो सबसे बेहतर होगा खासकर चावल कोई भी फास्ट फूड या तली हुई चीजें या जूस या शुगर जिसमें भी मि तो आपके लिए सबसे ज्यादा बेहतर होगा आप इन चीजों का परहेज करें 45 मिनट तक चून लेने के बाद इसके अलावा दोस्तों आप नेमत योग आशन योग आशनों का अभ्यास करके भी जैसे खाना खाने के बाद बज्राशन पर आप बैठ जाएं यह आपके लि आपका लिवर सही है तो आपके बोडी की बहुत सारी बीमारियां तो खुद खुद गायब हो जाते हैं इसलिए हमें इन बातों का ख्याल रखना चाहिए कि हम अपने पीट को स्वस्त रखें और इसके लिए महतोपून आसन है एक बज्राशन और तहलना नियमित तहलना न दोस्तों धन्यवाद